हेलो गाइज, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉर्निंग अपडेट लाए हैं। जितनी इंपॉर्टेंट अपडेट आज के न्यूज़पेपर में आई है और आप सभी के काम की है वो सारी की सारी अपडेट हम लोग देखने वाले हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं या पुराने हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चलिए बढ़ते हैं आज की अपडेट की तरफ।
चलिए गए तो आज हम लोग बात करने वाले हैं KVS PRT की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु पब्लिकेशन की ये बुक है। आपको हम बता दें कि PRT 2023 केवीएस की भर्ती के लिए सबसे बेहतरीन बुक है। साथ ही साथ 2000 से ज्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे और ये जो बुक है वो बिल्कुल लेटेस्ट पैटर्न पर जो है ये आधारित है। इसके बुक की कुछ खास चीजें मैं आपको दिखा देता हूं, आप यहां पर देख सकते हैं। हर एक चीज बिल्कुल जबरदस्त तरीके से दिया गया है। विषय सूची में भी सब चीज दिया गया है कि कौन सी कहां चीजें आपको देखने को मिलेंगी और साथ ही साथ यहां पर हर एक चीज समसामयिकी इसमें जोड़ा गया है, जो कि काफी बेहतरीन बुक है। यानी मैं ये कह सकता हूं कि KVS PRT के लिए बिल्कुल ही कंप्लीट बुक है। इसमें आपको एमसीक्यू भी देखने को मिल जाएगा। अब जो है आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां से भी जाकर आप इस बुक को ले सकते हैं। साथ ही साथ आप किसी भी बुक स्टोर से जाकर आप इस बुक को आराम से खरीद सकते हैं। हर एक बुक स्टोर पर यह बुक जो है आपको अवेलेबल मिल जाएगी। तो बेहतरीन बुक है, आप जाकर ये जो है चक्षु पब्लिकेशन की बुक आप जरूर ले लें।
सबसे पहले यहाँ पर लेखपाल भर्ती घोटाले को लेकर के एक अपडेट निकल कर आई है। लिखा है कि परीक्षा माफिया प्रकरण में डीएम ने सीआरओ एएसडीएम को सौंपी जांच। परीक्षा माफिया से संलिप्तता प्रकरण की जांच सीआरओ कुंवर पंकज और एसडीएम ज्योति मौर्य को सौंप दी गई है। यह कमेटी एडीजी की रिपोर्ट में परिप्रेक्ष्य में एडीएम सिटी कार्यालय में तैनात रहे कर्मचारियों की भूमिका की जांच करेगी। कमेटी इस मामले में एडीएम सिटी की रिपोर्ट की भी जांच करेगी। तो आप देख सकते हैं कि लेखपाल भर्ती को लेकर के यहाँ पर जो है कमेटी बना दी गई, क्योंकि उसमें बहुत सारी जो है धांधली हुई थी। एडीएम सिटी कार्यालय के बाबू की भूमिका पर दस दिन में जो है इसकी रिपोर्ट सौंप देनी है, इसके बारे में भी यहां पर बता दिया गया है। यहां पर यह भी कहा गया है कि लेखपाल भर्ती परीक्षा का पेपर आउट होने की जांच के दौरान एडीएम सिटी कार्यालय की भूमिका भी संदिग्ध पाई गई है। इसमें एक व्यक्ति की भूमिका पर भी सवाल उठाए जा रहे हैं, जिससे बाहरी होने के बावजूद गोपनीय काम भी कराए जाते थे। यहां तक कि स्ट्रांग रूम तक भी उसकी पहुंच थी। एडीजी ने डीएम को रिपोर्ट भेजकर उचित कार्रवाई के लिए कहा था। इसी क्रम में एडीएम सिटी ने जांच की थी। इसकी उनकी रिपोर्ट में कर्मचारी को पाक और साफ बताया गया था। तो यहां पर आप इस चीज को देख सकते हैं कि इसको लेकर के कमेटी बना दी गई है और दस दिन के अंदर रिपोर्ट जो है सौंपनी, इसके बारे में भी बता दिया गया है। एडीएम सिटी का हो सकता है तबादला, ये भी बताया गया है कि एडीएम सिटी मदन कुमार ने इसी सप्ताह तबादले की बात भी कही जा रही है। इस समय एडीएम सिटी के पास सिर्फ प्रोटोकॉल का काम रह गया है, ऐसे में उनके तबादले की बात भी कही जा रही है। बताया जा रहा है कि उन्हों, उन्होंने खुद ही ट्रांसफर मांगा है। वहीं डीएम का कहना है कि एडीएम सिटी के ट्रांसफर का निर्णय शासन करेगा। ठीक है, तो यहाँ चीजें बताई गई हैं। तो आप देख सकते हैं कि लेखपाल भर्ती को लेकर के जो पेपर यहाँ पर आउट कराने की जो बात हुई थी उसको लेकर के यहाँ पर जांच चल रही है और अच्छी खासी जांच अब चलनी शुरू हो चुकी है। चलिए देखते हैं आगे की तरफ। अगली जो अपडेट है वो है प्रधानाचार्य भर्ती को लेकर के कि हाई कोर्ट ने किया इंटर कॉलेजों के प्रधानाचार्यों का चयन रद्द और अब नए सिरे से जो है विज्ञापन इसका जारी किया जाएगा। लिखा है कि इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ पीठ ने बुधवार को अहम फैसले में वर्ष 2013 में जारी विज्ञापन के आधार पर इंटर कॉलेजों में चयनित प्रधानाचार्यों की भर्ती निरस्त कर दी गई है। कोर्ट ने चयन को, को विधिक प्रावधानों के खिलाफ मानते हुए भर्ती बोर्ड को इन पदों के लिए नया विज्ञापन जारी कर चयन प्रक्रिया पूरी करने का आदेश दिया है। आप ये देख सकते हैं दो हज़ार तेरह में जो भर्ती का विज्ञापन आया था उसको दो में रद्द सॉरी 2023 में रद्द कर दिया गया, यानी कि 10 साल बाद उसको रद्द किया गया है और अब नए सिरे से विज्ञापन जारी हो गया, यानी कि आप देख सकते हो कि भर्ती प्रक्रिया कैसी चल रही है, यानी 10 साल तक इंतजार करते करते लास्ट में उसको रद्द कर दिया गया। हालांकि रद्द करने लायक थी तभी इसको रद्द किया गया क्योंकि इसमें बहुत सारी दिक्कतें थी, लेकिन कहने का मतलब यही है कि जो भी चीजें किया जाए अगर वो 2013 में ही खत्म हो जाती तो क्या हर्ज था, 10 साल इसको खींचने की कोई आवश्यकता मेरे हिसाब से नहीं थी। चलिए फिलहाल यहाँ आगे देखते हैं। भर्तियों के खिलाफ दाखिल याचिका पर सुनवाई करते हुए न्यायमूर्ति पंकज भाटिया की एकल पीठ पूर्व में ही पैनल के तहत नियुक्ति पर यथाशक्ति बनाए रखने का आदेश देकर अपना निर्णय जो है सुरक्षित कर चुकी थी। तो कुल मिलाकर यह है कि अब इस भर्ती का जो है नया विज्ञापन जारी किया जाएगा और पुराने जो विज्ञापन है उसको निरस्त कर दिया गया। तो नया विज्ञापन जब आएगा तो इस चैनल के माध्यम से आपको बताया जाएगा। चलिए अगली जो अपडेट है वो कि यूपीएससी से अपडेट है। 1255 पदों पर जो है भर्ती आई है और ये 1255 पद कौन से हैं, तो आईएएस और आईएफएस परीक्षा 2023 के पद जो है यहाँ पर दिए गए हैं, जिसके लिए एज 21 साल से 32 साल है। तो जो लोग भाई आईएएस आईएफएस की तैयारी करते हैं उनके लिए ये जो है बड़ी भर्ती है। बाकी लोग जो इसकी तैयारी नहीं करते हैं वो इसको फॉर्म को डालने से कोई मतलब भी नहीं, क्योंकि आईएएस और आईएफएस आपको समझ में आ रहा होगा कौन सी भर्ती है। चलिए आगे आते हैं। अगली जो अपडेट है वो एसएससी जीडी भर्ती को लेकर के है। एसएससी जीडी यानी कांस्टेबल भर्ती परीक्षा में शामिल दो साल भर समेत तीन जो है गिरफ्तार कर दिए गए हैं। आप देख भी रहे होंगे कि ऑनलाइन परीक्षा एसएससी जीडी हो रही है, चाहे ऑनलाइन परीक्षा ctet हो रही है, साल भर इन परीक्षाओं को भी नहीं छोड़ रहे हैं और यहाँ पर भी जो है एकदम सेंधमारी करने की कोशिश में लगे हुए हैं। एसटीएफ ने बुधवार को कर्मचारी चयन आयोग एसएससी की जीडी कांस्टेबल भर्ती परीक्षा में सेंधमारी करने वाले गिरोह का राजफाश कर तीन साथियों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार आरोपियों में दो सालवर व एक अभ्यर्थी शामिल हैं। एक अभ्यर्थी फरार है जिसकी तलाश जारी है। 10 जनवरी से प्रदेश के 13 जिलों में इकसठ केंद्रों पर जीडी कांस्टेबल की ऑनलाइन परीक्षा चल रही है। एसटीएफ को परीक्षा में सेंधमारी होने की शिकायतें मिली थी, जिसके बाद एसटीएफ सक्रिय होकर जुटाए गए इनपुट के आधार पर कृष्णानगर स्थित little angel home online exam centre पर छापा मारा। तो आप यहाँ देख सकते हैं, आप लोग आए दिन ये भी देखते हैं कि ctet की परीक्षा में भी सेंधमारी की कोशिश की गई, इतने लोग गिरफ्तार हुए। यहाँ तक कि एसएससी जीडी में भी लोग गिरफ्तार हुए, क्योंकि आपको बता दें कि एसएससी जीडी और ctet दोनों परीक्षाएं ऑनलाइन है और दोनों इस समय जो है चल रही हैं, ठीक है। तो इनकी परीक्षाएं चल रही हैं और जो यहाँ पर सालवर हैं वो भी बहुत ज्यादा सक्रिय हैं, लेकिन अच्छी बात यह है कि ये लोग पकड़े भी जा रहे हैं। चलिए आगे देखते हैं अगली अपडेट जो कि यूपीपीएससी से आई है। यूपीपीएससी से अपडेट आई है कि इस माह नौ भारतीयों के लिए इंटरव्यू होंगे। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने जारी की है संभावित साक्षात्कार की सूची। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग इस माह तीन विभागों में विभिन्न प्रकार के 216 पदों पर भर्ती के लिए इंटरव्यू आयोजित करने जा रहा है। आयोग ने संभावित साक्षात्कार की सूचना जारी कर दी है। इनमें मेडिकल अफसर के एक प्रवक्ता के सैंतालीस एवं असिस्टेंट प्रोफेसर के तीन पद शामिल हैं। तो आप यहाँ पर इन चीजों को देख सकते हैं। यूपीपीएससी के साक्षात्कार प्रकोष्ठ के अनुभाग अधिकारी आशीष नगर की ओर से जारी सूचना के अनुसार 170 पदों पर भर्ती के लिए इंटरव्यू फरवरी के मध्य तक आयोजित किया जाएगा। तो पूरा का पूरा यहां पर बता दिया गया है और भी जो चीजें हैं वो आप यहां पर देख सकते हैं, लिखा है। चलिए देखते हैं, यहां पर लिखा है इनमें आयुष विभाग में प्रवक्ता इलाज विद तदवीर के एक पद, चिकित्सा शिक्षा विभाग में असिस्टेंट प्रोफेसर गैस्ट्रोएंट्रोलॉजी के तीन, medical officer grade two level two dermatology के छियालीस पदों पर भर्ती होनी है। इसके अलावा medical officer grade two level two radiologist के अड़सठ और मैं इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। मेन अपडेट यहाँ पर लिखिए, इसको हम देखते हैं। यहाँ पर लिखा है कि अभ्यर्थियों को छह हजार पदों पर भर्ती का इंतजार है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने एक तरफ सीधी भर्ती की प्रक्रिया तेज कर दी है, वहीं परीक्षाओं के माध्यम से होने वाली प्रमुख भर्तियों को लेकर ऊहापोह की स्थिति बनी हुई है। अभ्यर्थियों को तकरीबन 6000 पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी होने का इंतजार है। आयोग को एलटी ग्रेड शिक्षक यानी एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती, जो कि बीएड वाले छात्रों के लिए बहुत बड़ी भर्ती है और बहुत बड़ा सपना लेकर ये आती है, इसके पदों पर अभी कोई स्थिति स्पष्ट नहीं हुई है। यहाँ पर बताया गया कि छह पदों पर जो है यहाँ पर छात्रों को इंतजार है। एलटी ग्रेड शिक्षक के चौवन पदों, प्रवक्ता के प्रवक्ता के 400 पदों, अपर निजी सचिव एपीएस के 300 से अधिक और पीसीएन के 100 से अधिक पदों का अध्याचन मिल चुका है। इसके अलावा आरओ आरओ के पदों पर भी अध्याचन मिल चुका है, लेकिन इन सभी भर्तियों का कोई भी जिक्र उनके कैलेंडर में नहीं किया गया। छात्र इसको लेकर के काफी ज्यादा परेशान भी हैं। अगली अपडेट यहां पर आप देख लीजिए, लिखा है पीसीएस 2023 का विज्ञापन इसी माह के तीसरे सप्ताह में जारी हो जाएगा। ये बात बताया गया फरवरी के तीसरे हफ्ता में। मैंने इसको लेकर कल भी वीडियो बताया था और मैंने बताया भी था कि फरवरी के तीसरे हफ्ता में इसका विज्ञान विज्ञापन जो है जारी होगा। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग अपनी प्रतिष्ठित भर्ती सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ परीक्षा 2023 का विज्ञापन इसी महीने के तीसरे सप्ताह में जारी करने की तैयारी कर चुका है। और यह भी बताया गया कि आयोग को एसडीएम और डिप्टी एसपी के रिक्त पद मिल चुके हैं, इसलिए विज्ञापन जारी करने की तैयारी है। आयोग को दिसंबर अंत तक विभिन्न विभागों में पीसीएस के तिरानवे पदों की सूचना मिल चुकी थी, लेकिन एसडीएम और डिप्टी एसपी के पद नहीं मिलने के कारण ही विज्ञापन जारी नहीं हो पा रहा था। वहीं पर एक अपडेट और भी है कि पीसीएस 2022 मेंस के 119 जो छात्र उनका अभ्यर्थना निरस्त कर दिया गया है। यूपीपीएससी ने 26 सितंबर को 1 अक्टूबर तक आयोजित पीसीएस 2022 की मुख्य परीक्षा में सम्मिलित 119 अभ्यर्थियों के अभ्यर्थन विभिन्न कारणों से निरस्त कर दिए हैं। परीक्षा नियंत्रक अजय कुमार तिवारी के ओर से बुधवार को जारी सूची के अनुसार सर्वाधिक तिरासी अभ्यर्थियों के आवेदन पद के सापेक्ष आवश्यक अनिवार्य अर्हता धारण न करने के कारण निरस्त किए गए हैं। ये भी चीजें यहाँ पर बता दी गई हैं, ठीक है। और यहाँ पर मैंने इंटरव्यू वाली चीज मैंने अभी भी बताई दी, 216 पदों पर इंटरव्यू, तो इसको पढ़ने की आवश्यकता है नहीं। और गैर हाजिर रहे छब्बीस सौ इकहत्तर अभ्यर्थी। कर्मचारी चयन आयोग की कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल भर्ती 2021 के लिए 15 जनवरी से शुरू हुआ अभिलेख सत्यापन, यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन था, उसमें छब्बीस सौ जो इकहत्तर अभ्यर्थी एसएससी सीजीएल के, वो जो है यहाँ पर एब्सेंट रहे हैं। यहाँ पर आप देख लीजिए यूपीपीएससी की जो सात भर्तियां हैं उनके बारे में यहाँ पर जिक्र किया गया है। इसको लेकर मैंने कल शाम को वीडियो बना दी थी। ये सात भर्तियां हैं जिनका विज्ञापन कब आएगा आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। कितने कितने पद हैं उनके बारे में भी सूचना यहाँ पर दे दी गई है। अगली अपडेट यूपी ट्रिपल एस से है, जिसको लेकर के जो है यहाँ पर बताया गया है कि यूपी ट्रिपल एस से नई नोटिस जारी और इसमें बताया गया है कि यहाँ पर जो वन दरोगा है उसकी मुख्य परीक्षा के लिए जो सिलेबस है वो जारी कर दिया गया है। आप यहाँ देख सकते हैं, विषयगत ज्ञान सौ प्रश्न होंगे, निर्धारित सौ अंक होंगे और दो घंटे का समय दिया जाएगा। साथ ही साथ एक बट्टे चार यहाँ पर निगेटिव मार्किंग भी होगी। पूरा का पूरा सिलेबस जो है जारी कर दिया गया है। आपको official site UP triple S C dot G O V dot in पर ये देखने को मिल जाएगा। तो फिलहाल ये रही आज की अपडेट। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।